जय हिंद साथियों, स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel rocking information TT exam. मैं आपके साथ विजय जायसवाल बात करेंगे दोस्तों, हर भाई बहन हर गृहिणी का स्वागत अभिनंदन करते हैं। जो भी शिक्षक भर्ती में भैया सिलेक्शन पाना चाहते हैं सभी का welcome करते हैं। बात करेंगे दोस्तों, ये मैथ्स के टॉप टेन क्वेश्चन हैं जो आप लोग क्या करते हैं, मैथ्स को बहुत ज़्यादा कठिन समझते हैं, बहुत हार्ड समझते हैं। आपको सोच परिवर्तन आज करना पड़ेगा। आज हम ऐसे क्वेश्चन बताने वाले हैं जो आप एग्जाम में छोड़कर आते हैं, जो ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं, एग्जाम में ये क्वेश्चन छोड़कर चले आते हैं। तो ये क्वेश्चन जब आप छोड़ोगे नहीं तो भैया सिलेक्शन होगा, क्योंकि हमारा टारगेट है आप लोगों का 120 प्लस का स्कोर क्रॉस करना। जब आप क्रैक करते हैं इतना स्कोर तो आपका सिलेक्शन बिल्कुल होता है, ठीक है। ये जायज़ सिलेक्शन कहलाता है। और बात करेंगे पहला क्वेश्चन की जो आप एग्जाम में छोड़कर आते हैं। तो चलिए आइए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, देखिए वर्गमूल ज्ञात करना है। दो सौ बहत्तर का होल वर्ग है माइनस एक सौ अट्ठाईस का होल वर्ग का वर्गमूल ज्ञात करना है। तो हर भाई बहन से निवेदन है, क्वेश्चन ध्यानपूर्वक सभी ये दस क्वेश्चन देखिएगा। वादा करता हूं आपका सिलेक्शन मैथ्स में 25 प्लस करेंगे 30 में से, वादा है मेरा, ठीक है। सभी क्लासेस अटेंड कर लीजिए, मैं वादा करता हूं आपसे 25 प्लस आप स्कोर करेंगे मैथमेटिक्स में। सभी क्लासेस अटेंड करिए। तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा था आपका दोस्तों, कि दो सौ बहत्तर का होल वर्ग माइनस एक सौ अट्ठाईस का होल वर्ग दिया है, इसका वर्गमूल ज्ञात करना है। अब लोग क्या करते हैं, इतना बड़ा क्वेश्चन आ गया तो छोड़कर चले आते हैं, भैया नेक्स्ट करो नेक्स्ट करो, ये क्वेश्चन बहुत बड़ा है, बहुत टाइम लगेगा। नहीं, टाइम नहीं लगेगा, केवल 30 से 40 सेकंड का टाइम लगेगा, अंडर वन मिनट के अंदर सॉल्व करेंगे आप लोग, ठीक है। अब करना क्या है आपको, दो सौ बहत्तर का होल वर्ग माइनस एक सौ अट्ठाईस का होल वर्ग का वर्गमूल निकालना है। अब आपको पता है, सभी लोग जानते होंगे, हर भाई बहन, ठीक है, आप लोग क्या जानते हैं कि ए स्क्वायर ये माइनस बी स्क्वायर के रूप में लिखा है, लिखा है कि नहीं लिखा है? अब आप बोलेंगे हाँ बिल्कुल लिखा है। तो सभी लोग जानते हैं A square minus B square बराबर क्या होता है, A plus B into A minus B. इतना तो होता है ना, आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा, एट्थ क्लास में पढ़ा होगा, इतनी मैथ तो आनी चाहिए भैया, ठीक है। तो इतनी मैथ जो है आप लोगों से आनी ही पड़ेगी, और इतना जोड़ घटाना गुणा भाग आपको पहाड़ा याद करना पड़ेगा भैया, इतना करना पड़ेगा, क्योंकि आपको शिक्षक बनना है, टीचर बनना है और बच्चों को पढ़ाना भी है, ठीक है। तो पहाड़ा गिनती गुणा भाग भैया जोड़ घटाना मल्टीप्लिकेशन एडिशन ये सब आपसे आना चाहिए, ठीक है। तो करना क्या है, बस वही कर, कर देना कि A square minus B square है तो ए प्लस बी और ए माइनस बी के रूप में लिखिए। और करना क्या है भैया, ए प्लस बी है तो जो दोनों को जोड़ेंगे दो सौ बहत्तर एक सौ अट्ठाईस चार सौ आ गया, दो सौ बहत्तर में एक सौ अट्ठाईस माइनस करेंगे एक सौ चवालीस आ गया, चार सौ का भैया कितना है, बीस का वर्ग कितना होता है, चार सौ होता है, बारह का वर्ग कितना होता है, एक सौ चवालीस होता है, यानी चार सौ का वर्गमूल बीस होता है और एक सौ चवालीस का वर्गमूल बारह होता है। तो भैया क्या आ गया, बीस और गुणे बारह आ गया, क्योंकि हमें वर्गमूल निकालना था इसलिए हमने यहाँ पे डायरेक्टली वर्गमूल लिख लिया, बीस गुणे बारह कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। आंसर कितना आया, 240 आ गया, यानी तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, यानी कि कलम केवल दो कदम चलाना है, दो कदम कलम चलाए, आंसर आपके सामने आ गया। अब बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए यह क्वेश्चन आ गया, इस क्वेश्चन को आप छोड़कर चले आते हैं। ठीक है, तो अब आप यह गलती नहीं करेंगे, छोड़कर नहीं आएंगे, क्योंकि सही समय पर सही चैनल पर आए हैं जो, ठीक है, क्योंकि देश हित में चैनल है, राष्ट्र हित में चैनल है, हिंदुस्तान का चैनल है, आपके दिलों के धड़कने वाला चैनल है, ठीक है, दिल से जोड़ने वाला चैनल है, तो आज ही ज्वाइन करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया कि रूट के अंदर दिया गया है 110 सही एक बटे चार दिया गया है, बराबर है, किसके बराबर है, बारह दशमलव जीरो के, ग्यारह दशमलव जीरो के, ग्यारह दशमलव पाँच के या दस दशमलव पाँच के, किसके बराबर है भैया, सोल्यूशन निकालते हैं। आइए साथ साथ चलेंगे, साथ साथ सिलेक्शन पाएंगे आप लोग। ठीक है, अगर मेरे साथ चलेंगे तो आप लोग सिलेक्शन जरूर पाएंगे। 110 सही एक बटे चार दिया है, अब इसको करना क्या है, सभी लोग जानते हैं 110 सही बटे चार को हम ये क्या मिश्र भिन्न में दिया है, मिश्र भिन्न को क्या करेंगे, साधारण भिन्न में करेंगे। चार गुणे एक सौ दस करिए, कितना आ गया भैया, आप बोलेंगे 440 आ गया, और ऊपर वाले एक से प्लस कर दीजिए, चार सौ इकतालीस बटे चार आ गया, ये आपका आंसर आ गया। आंसर आ गया भैया, बस चार सौ इकतालीस बटे चार आ गया, आंसर आ गया। चार सौ इकतालीस किसका भैया वर्ग है, 21 का वर्ग है, और चार किसका है, दो का वर्ग है। ये रूट के अंदर है, यानी कि रूट के बाहर निकालेंगे तो इक्कीस बटे दो आएगा, इक्कीस बटे दो को सॉल्व करेंगे तो टेन पॉइंट फाइव आ जाएगा, यानी कि फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बताइए किसको डाउट है, किसको डाउट है, कमेंट करें भैया, किसको डाउट है कमेंट करें, फीडबैक जरूर दें। ठीक है, और क्वेश्चन समझ में आ गया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और सभी फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि सबका साथ सबका विकास और हमारा आप सभी का सपना है शिक्षक बनना। ठीक है, गवर्नमेंट टीचर में जॉब पाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दिया है चौदह plus six under root five का वर्गमूल निकालना है। ठीक है, वर्गमूल निकालना भैया, ठीक है, वर्गमूल घनमूल से तीन से चार क्वेश्चन आते आते हैं, तो आज यह कंफर्म कर लेंगे। ठीक है, अब निकालना है इसका वर्गमूल कैसे निकालेंगे, आइए समझते हैं। इसके बराबर क्या लिख लिया हमने, ये लिख लिया, मैंने बताया जो चौदह plus six under root five है इसको हमने कैसे तोड़ा। यहाँ पे देखिए थ्री का स्क्वायर करेंगे कितना आ गया, नाइन आएगा। ठीक है, रूट फाइव का स्क्वायर करेंगे कितना आ जाएगा, पाँच आएगा, और नौ प्लस पाँच जोड़ेंगे चौदह आ जाएगा, ये भैया चौदह आ गया। केवल माइंड का गेम है, माइंड का गेम खेल कर आपको करना है और मैथ्स में बिल्कुल सिलेक्शन हो गया आपका। अगर मैथ्स में ट्वेंटी प्लस फाइव करते हैं तो आपका सिलेक्शन आंधी तूफान कोई भी आ जाए कोई नहीं रोक सकता। ठीक है, दावे के साथ आपका सिलेक्शन होगा।
ठीक है, तो चौदह प्लस सिक्स अंडर रूट को चौदह को हमें तोड़ लेना है, three square plus root five का वर्ग करके हमने तोड़ लिया, यानी कि दोनों को जोड़ेंगे तो चौदह मान आएगा। ठीक है, अब सिक्स रूट फाइव को हमने क्या कर लिया, दो टू टू इंटू थ्री कर लिया, इंटू रूट फाइव कर लिया, यानी कि दो का गुणा तीन से करेंगे छः आएगा और रूट फाइव आ गया, तो भैया सिक्स अंडर रूट फाइव आपका वही आ जाएगा। ठीक है, तो हमने क्या कर लिया, थोड़ा सा तोड़ लिया, यानी समझते हैं ना ट्रिक, जो आप ट्रिक बोलते हैं ट्रिक नहीं कहते हैं ना, घी जब सीधी उंगली से ना निकले उसको हल्का सा मोड़ लेना चाहिए, बस वही मैंने यहाँ पर किया है, थोड़ा सा यहाँ पे प्लस माइनस थोड़ा उसको तोड़ लिया है, छोटे में कर लिया है और आपका आंसर आएगा। देखिए यहाँ पर A square plus B square plus two A B दिया है, यह किसका सूत्र होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है मेरे प्यारे दोस्तों A square plus B square plus two A B होता होगा, बिल्कुल होता है, आपने मैथ्स में पढ़ा होगा। ठीक है, ये सिंपल फार्मूले हैं, आपको बहुत ज़रूरी है। एट्थ क्लास की जो एनसीईआरटी की बुक है उसमें सारे आपके फार्मूले दिए गए हैं, उनको ज़रूर स्टडी करिए, उनको ज़रूर रिवीजन करिए। ठीक है, तो हमने इतना कर लिया भैया, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, यानी कि थ्री प्लस रूट फाइव का होल वर्ग आ गया, ये रूट के, ये भी आपका रूट के अंदर है, जब रूट निकलेगा तो वर्ग यह टूट जाएगा, तो आपका रूट निकल जाएगा, यानी कि थ्री प्लस रूट फाइव आपका आंसर आ जाएगा, जो किस ऑप्शन में दिया भैया, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन में दिया है। ठीक है, थ्री टू, ठीक है, इसमें आपका जो देखिए माइनस होगा, फोर्थ ऑप्शन में माइनस वाला है और सेकंड वाले में प्लस था, यहाँ पर माइनस है। ठीक है, फोर्थ ऑप्शन में माइनस है, थ्री माइनस रूट फाइव है यहाँ पर, और जो है second option three plus root five आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, और बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, पांच अंकों वाली सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या बताना है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है और काफी बार एग्जाम में पूछा गया है, चाहे संविदा शिक्षक एक दो तीन की बात करूं, चाहे CTET, super TT exam, UP TET, REET, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैथ्स में सभी के क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, कोई भी टीटी का एग्जाम हो, कोई भी स्टेट लेवल का एग्जाम हो, मैथ्स के क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। अब ये क्वेश्चन क्या है भैया, ये पाँच अंकों वाली सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या होगी। आप लोग क्या बोलते हैं, कौन भैया पाँच अंक वाली संख्या जोड़े, कौन ये पूर्ण संख्या बनाए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं भैया। जब तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ना, तो वहीं पे सिलेक्शन आपका रुक जाता है, स्टॉप लग जाता है, तो आपको वह नहीं करना है। ठीक है, अब देखिए कैसे सोल्यूशन निकालेंगे। पांच अंकों वाली सबसे पूर्ण संख्या का वर्ग निकालना है, तो सर्वप्रथम कर रहे हैं क्या भैया, क्या करेंगे, 316। देखिए मैं बता देता हूँ, वन से लेके हंड्रेड तक आपको वर्ग आना चाहिए। प्रत्येक संख्या का आपको वर्ग कर लेना है, क्योंकि आप टीचर बनने जा रहे हैं, गवर्नमेंट टीचर, तो एक से लेके सौ तक का वर्गमूल घनमूल आपसे बनना चाहिए। ठीक है, नहीं बन रहा तो आज से प्रैक्टिस करें, अभी भी टाइम है। ठीक है, तीन सौ सोलह सोलह का क्या करेंगे, वर्ग करेंगे तो कितना आएगा, निन्यानवे हज़ार आठ सौ छप्पन आ जाएगा, जो कि थर्ड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
ठीक है, ये वह क्वेश्चन है मेरे प्यारे मित्रों जो सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं और आप लोग क्या है इनसे घबराते हैं, तो आज से घबराना बंद, ठीक है, क्योंकि विजय सर आ गए हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो कमेंट बॉक्स में करें, कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट करके हमें बताएं। व्हाट्सएप ग्रुप भी मैंने दिया है, टेलीग्राम चैनल भी लिंक दिया है, वहाँ पर जाइए, क्वेश्चन हमें भेजिए, हम आपका सोल्यूशन देंगे। कहीं भी कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है विजय सर आपके साथ है, ठीक है, केवल फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई यहाँ पे फीस नहीं है। देश हित में चैनल है, राष्ट्र हित में चैनल है, ठीक है। क्वेश्चन है इक्कीस हज़ार नौ सौ बावन का घनमूल ज्ञात करना है। अब देखिए आ गया इतना क्वेश्चन। घनमूल वर्गमूल ज्ञात करने के लिए आ जाए तो कुछ नहीं करना है, आपको एलसीएम करना है, यानी लघुत्तम समापवर्तक निकाल लेना है। यानी कि बस इक्कीस सौ इक्कीस हज़ार नौ सौ बावन को हमने एलसीएम निकाला। घनमूल का मतलब क्या होता है, किसी संख्या का क्यूब, यानी तीन बार गुणा। जैसे दो गुणे दो गुणे दो आ गया, ये दो का घनमूल कहलाएगा, यानी ट्रिपल एट आ गया, ठीक है, तीन बार आ गया तो आपका घनमूल होगा। तो हमने जब यहाँ पे एलसीएम निकाला, ठीक है, एलसीएम निकाला तो यहाँ पर देखा गया एक दो, यानी कि गुणनखंड हमने निकाला, ठीक है। जब हमने गुणनखंड इसका निकाला तो दो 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 तीन बार आ गया, यानी एक दो, दो का क्यूब हो गया। फिर दो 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 वे तीन बार है तो दो का क्यूब फिर आ गया। फिर है, फिर नीचे देखिए सात सात कितनी बार आ रहा है, तीन बार आ रहा है, तो फिर आपका यहाँ पर सात का क्यूब है। घनमूल, तो घनमूल क्या होता है, किसी संख्या का क्यूब होता है, तीन बार गुणा, तो दो गुणे दो गुणे सात क्या हो जाएगा भैया, ये आपका घनमूल हो जाएगा। इनको आपस में गुणा कर दिए, दो दूनी चार सते अट्ठाईस, अट्ठाईस आपका आंसर आ गया, यानी कि इक्कीस हज़ार नौ सौ बावन का घनमूल कितना आ गया, अट्ठाईस आ गया। देखिए मैं बता रहा हूँ, अभी आप सुन रहे हैं, जब आप कलम चलाएंगे ना तो इससे बता रहा हूँ केवल पच्चीस, पच्चीस से तीस सेकंड लगेगा आपको इस, इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे प्यारे मित्रों। देखिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, बहुत मेहनत कर रहा हूँ प्यारे, इतनी गर्मी है, कूलर पंखा सब फैन सब बंद करना पड़ता है, फैन सारे बंद करना पड़ता है, क्योंकि अगर फैन बंद नहीं करेंगे तो आपकी आवाज़ जो मेरी क्लियर आ रही है वो नहीं आएगी, और मैं नहीं चाहता कि आपको प्रॉब्लम आए। मैं कष्ट सह सकता हूँ ठीक आप लोगों के लिए, क्योंकि मैं देश से प्रेम करता हूँ, मैं देशवासियों से प्रेम करता हूँ। क्वेश्चन है, अब देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन आ गया कि रूट के अंदर 12 प्लस 12 प्लस ऐसे ऐसे दिया रहता है, जो ज़्यादातर आपके रेलवे एसएससी में एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन अब आपके टीटी एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं, विरले क्वेश्चन होते हैं, जो हमें बिल्कुल इन्हीं क्वेश्चनों को स्टडी करना है, ठीक है, क्योंकि सिंपल क्वेश्चन सभी लोग सॉल्व कर लेते हैं। अब इस प्रकार क्वेश्चन क्या करेंगे, ये सभी जो व्यंजक दिया है पूरे को एक्स मान लेना है। जब आप एक्स मान लेंगे तो क्या जाएगा, रूट के अंदर बारह प्लस एक्स कर लेंगे, क्योंकि रूट क्या है बारह प्लस एक्स कर लेंगे, ठीक है। इसको हमने क्या मान लिया, जो रूट के अंदर बारह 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 दिया गया है ना, इसको हमने एक्स मान लिया, ठीक है। जब आप इसको एक्स मान लेते हैं इस संख्या को तो बारह प्लस एक्स हो जाएगा रूट के अंदर, ये हो गया, ठीक है। फिर सेकंड स्टेप क्या है, एक्स स्क्वायर बराबर, यानी कि दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, दोनों पक्षों को जब वर्ग करते हैं तो ये आपका एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये आपका रूट हट जाएगा, ठीक है। मान लीजिए अगर रूट टू है, रूट टू का वर्ग करेंगे तो ये रूट टू हट जाएगा, यानी कि इसकी वैल्यू दो आएगी। सभी लोग समझ गए ना।
ठीक है, अब ये देखिए एक्स स्क्वायर बराबर क्या करेंगे, बराबर बारह प्लस एक्स था, हमने बारह प्लस एक्स को एक्स स्क्वायर के पास लाया, यानी कि माइनस एक्स माइनस बारह हो जाएगा, क्योंकि इधर आया है, प्लस वाली संख्या माइनस होती है, माइनस वाली प्लस हो जाती है जब उस पार से इस पार आता है। ठीक है, बराबर जीरो कर लिया भैया। अब यहाँ पे क्या आ गया, गुणनखंड आ गया। बहुत ही सिंपल तरीका बता रहा हूँ, x square minus x minus बारह बराबर जीरो आया। अब इसका हमने गुणनखंड निकाला, x minus four x plus three बराबर जीरो आ गया। ठीक है, x बराबर फोर एक्स माइनस थ्री आ गया, माइनस में आपकी वैल्यू नहीं दी गई है, प्लस में दी गई, तो x बराबर फोर सेकंड ऑप्शन सही होगा। अब बात आती है दोस्तों गुणनखंड हम कैसे, मान लीजिए हमसे गुणनखंड नहीं बनना, कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे मैं आपको बता रहा हूँ, कैसे बता रहा हूँ, देखिए समझिएगा, ध्यानपूर्वक समझिएगा गुणनखंड हम इसका कैसे निकालेंगे। हमने ये एक्स रखा, ठीक है, एक्स स्क्वायर है आपका, एक्स स्क्वायर कर दिया, माइनस एक्स, ठीक है, माइनस कितना कर दें, ठीक है, माइनस हमने मान लिया आपको फोर एक्स कर दिया, ठीक है, फोर एक्स कर दिया, प्लस थ्री एक्स कर दिया, ठीक है, और माइनस बारह कर दिया, बराबर जीरो कर दिया। अब देखिए यहाँ पे एक्स हमने जब कॉमन ले लेंगे तो एक्स माइनस फोर बचेगा, प्लस थ्री कॉमन कर लेंगे, एक्स माइनस फोर बचेगा। अब आप बोलेंगे plus minus four x three x क्यों लिए भैया, minus four x three x को अगर प्लस करेंगे तो माइनस एक्स ही वैल्यू आपकी आएगी, कितनी आएगी, माइनस एक्स ही आएगी। ठीक है, ऐसे गुणनखंड निकाला जाता है। तो x प्लस थ्री और x माइनस फोर आपका गुणनखंड निकल के आया, जो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी रख दिया है। तो वैल्यू क्या आ जाएगी भैया, माइनस में ऑप्शन नहीं दिया है तो माइनस में नहीं आएगा, प्लस में दिया तो एक्स बराबर फोर आ जाएगा, आपका आंसर आएगा। समझ में आ गया हो तो एक बार लाइक कर दीजिएगा, फीडबैक कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन टॉप क्लास का क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। टॉप का क्वेश्चन है, नंबर वन क्वेश्चन है कि 675 को किस छोटी से छोटी संख्या से गुणा किया जाए कि भागफल एक पूर्ण घन बन जाए। क्या है, पूर्ण घन बन जाए भैया, ध्यान दीजिएगा। 675 को किस छोटी से छोटी संख्या से गुणा करें कि जो भागफल आपका आए एक पूर्ण घन बन जाए। अब यहाँ पे देखिए 675 दिया गया है। अब हम क्या करेंगे, 675 का भैया गुणनखंड निकालेंगे, जो मैंने यहाँ पे निकाल के भी आप लोगों को बताया है। ठीक है, गुणनखंड निकालिए। जब गुणनखंड निकालेंगे, पूछा गया घनमूल यानी कि किसी संख्या का तीन बार गुणा। ठीक है, जब हम घनमूल निकालते हैं तो तीन का तीन बार गुणा आ जाता है, लेकिन पाँच का दो ही बार आता है। पाँच का कितना आता है भैया, दो ही बार यहाँ पे आ रहा है। ठीक है, दो ही बार आ रहा है। तो अब आपको करना क्या है, पूर्ण घन बनाना है। तो घन के लिए क्या है, तीन बार गुणा होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर दो ही बार ही हो रहा है। तीन का तो ठीक है, तीन का क्यूब है यानी कि तीन का घन है, पूर्ण घन हमें बनाना है तो पाँच का स्क्वायर है, तो एक गुणा अगर पाँच का कर देते हैं तो पाँच का ये आपका घन बन जाएगा। ठीक है, अगर पाँच ठीक है, पाँच के स्क्वायर में पाँच का गुणा एक और कर देंगे तो क्या बन जाएगा, पाँच का घन बन जाएगा, तो पूर्ण घन हो जाएगा। पाँच का भी यहाँ पे घन हो जाएगा, तीन का भी घन हो जाएगा। ठीक है, तो हमने क्या कर दिया, पाँच का गुणा कर दिया तो पाँच का घन तीन का घन आ जाएगा। तो वही तो भैया पूछ रहा है कि क्या गुणा करना है, वह एक छोटी सी छोटी संख्या से गुणा किया जाए। वह कौन सी छोटी छोटी संख्या भैया, तो वह आपकी पाँच है। पाँच का गुणा कर देंगे तो पाँच का घन हो जाएगा, तीन का घन ऑलरेडी आपके गुणनखंड में है। तो समझ में आ गया तो लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, जितने भी स्टडी चैनल हो सभी में शेयर करिए, आप लोग सपोर्ट करेंगे, मैं आपके साथ 24 फोर आवर्स अवेलेबल हूँ। ठीक है, क्वेश्चन देखिएगा आप, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छत्तीस सौ को किस छोटी से छोटी संख्या से भाग दिया जाए कि भागफल एक पूर्ण घन बन जाए, वही क्वेश्चन आ गया। ठीक है, रिपीटेड क्वेश्चन है, मैंने दो क्वेश्चन इसीलिए लिया है कि आप लोगों को अगर एक बार नहीं समझ में आए तो दो बार में आएगा ही आएगा, आएगा बिल्कुल डेफिनेटली आएगा मेरे प्यारे मित्रों। ठीक है, अब देखिए संख्या दी गई है छत्तीस सौ को किस छोटी से छोटी संख्या से भाग दिया जाए कि भागफल आपका एक पूर्ण घन बन जाए। छत्तीस सौ है, अब हम इसका क्या गुणनखंड निकालेंगे तो पाँच का स्क्वायर, दो का क्यूब, थ्री का स्क्वायर और दो आता है। ठीक है, यानी पूर्ण घन कितने कितने आ रहे हैं, दो का क्यूब और तीन का क्यूब, ये आपके पूर्ण घन बन जा रहे हैं। ठीक है, बचता क्या है, पाँच का स्क्वायर और दो बचता है। ठीक है, क्या बचता है भैया, पाँच का स्क्वायर और आपका दो बचता है। ठीक है, यहाँ पे जो तीन का दो का क्यूब यहाँ पे दिया गया है और तीन का यहाँ पे जो आपका स्क्वायर है, ठीक है, ये आपका जो तीन है ये आपका स्क्वायर है। ठीक है, यहाँ पे गलती से क्यूब लिख गया है। जब आप छत्तीस सौ का गुणनखंड निकालेंगे तो पाँच का स्क्वायर, दो का क्यूब, तीन का स्क्वायर गुणे दो आएगा। ठीक है, अब पूर्ण घन आपका केवल एक ही बन रहा है, दो का क्यूब, बचता क्या है, पाँच स्क्वायर, तीन, तीन का स्क्वायर और दो बचता है। इनको आपस में गुणा कर दिए चार सौ पचास आ जाएगा, वही आंसर होगा। यही तो पूछा है भैया, किससे भागफल दिया जाए। देखिए दो का क्यूब तो पूर्ण हो, <clears throat> हो जाता है आपका, अगर हम 450 से भाग दे देंगे तो ये संख्या आपकी पूरी कट जाएगी, बचेगा दो का क्यूब जो आपका एक पूर्ण घन होगा। ठीक है, समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है प्यारे मित्रों। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या जो पूर्ण घन होती है। अब आपको देखिए ऑप्शन में दिया गया है, ठीक है, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, नौ हज़ार दो सौ इकसठ और आठ हज़ार दिया गया है। पूछा गया है चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या जो पूर्ण घन हो, जो पूर्ण घन हो वह बताना है। तो करना क्या है, नौ हज़ार दो सौ इकसठ को आपको गुणनखंड निकाल लेना है। जब आप गुणनखंड निकालते हैं तो देखिए यहाँ पर कितना आता है भैया, सभी संख्या के जो भी सभी ऑप्शन हैं, सभी ऑप्शन के जब आप गुणनखंड निकालेंगे पूर्ण घन वही होगा जो तीन बार गुणा होता है। तो यहाँ पर देखिए तीन का त्रिपलेट है, सात का त्रिपलेट है, ठीक है, यानी तीन का गुणा तीन तीन बार है, सात का गुणा सात सात बार है, यानी कि तीन का क्यूब दिया है मल्टीप्लाई सेवन का क्यूब दिया है, जो आपका पूर्ण घन है। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन सही होगा। अदर किसी ऑप्शन में अगर आप इसी प्रकार गुणनखंड के निकालेंगे तो पूर्ण घन आपका नहीं मिलेगा, कोई ना कोई स्क्वायर मिलेगा या कोई सिंगल संख्या मिल जाएगी। ठीक है, तो पूर्ण घन आपका वही होगा जो क्यूब में होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। देखिए ये टॉप का क्वेश्चन है, आप लोग इस प्रकार का क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट छोड़कर आ जाते हैं। नाइन्टी नाइन परसेंट स्टूडेंट यही करते हैं, जो आपको आज से नहीं करना है। क्वेश्चन क्या दिया गया, देखिए point zero triple zero two one six, ठीक है, नहीं कि दशमलव जीरो जीरो दो एक छः का घनमूल है। कैसे निकालेंगे भैया, घनमूल मतलब क्या होता है, क्यूब। अब देखिए हमने क्या कर लिया, ठीक है, point zero zero two one six में की घाते एक बटे तीन कर लिया, क्योंकि घनमूल पूछा गया, एक बटे तीन कर लेंगे क्योंकि पॉइंट में है। अब एक बटे तीन करेंगे। अब देखिए जो ये संख्या दी गई है zero point point zero zero दो सौ सोलह, ठीक है, इसको हमने क्या कर लिया, दो दो सौ सोलह बटे दस की घाते छः कर लिया। दस की घाते छः क्यों कर लिया, एक दो तीन चार पाँच छः, दशमलव के बाद कितनी संख्याएं हैं, छः संख्याएं हैं, तो हमने क्या कर लिया, टेन की पावर सिक्स कर लेते हैं बटे में दशमलव हटाने के लिए। जब हमने दशमलव हटाने के लिए क्या कर लिया, दो सौ सोलह बटे दस की घाते छः की पावर वन अपान थ्री कर लिया। अब दो सौ दो सौ सोलह किसका क्यूब है, छः का क्यूब है, छः का क्यूब है, और यहाँ पे दस की घाते छः को हमने टेन के स्क्वायर टेन के टेन के स्क्वायर टेन स्क्वायर में यहाँ पे कर लिया, ठीक है, छः के क्यूब में दिया गया है, ठीक है। अब देखिए घनमूल क्या होता है, किसी संख्या का तीन बार गुणा, दस का स्क्वायर तीन बार गुणा है, छः का गुणा तीन बार है, तो हमने क्या कर लिया, छः बटे दस का स्क्वायर निकाल लिया, जो कि घनमूल हो गया। छः बटे दस स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, छः बटे हंड्रेड कर देंगे या छः बटे सौ होती है, और छः बटे सौ का फिर हमें वही दशमलव के रूप में रख देना है। छः बटे सौ की वैल्यू क्या होती है, सौ में छः, ठीक है, छः में सौ का जब भाग देंगे तो जीरो पॉइंट जीरो सिक्स आ जाएगा, जो कि आपका सेकंड ऑप्शन सही होगा। कैसे भैया, देखिए हंड्रेड दिया है, हंड्रेड में सिक्स का भाग देंगे, भाग न जाएगा, लब्धे शून्य हो जाएगा, यानी कि दशमलव लगेगा, फिर जीरो आ गया। जब यहाँ पे दशमलव लग जाता आप जीरो बढ़ा सकते हैं, फिर भी यहाँ पे भाग नहीं जा रहा तब आपका लब्धे शून्य लग गया। इसके बाद एक और जीरो बढ़ाएंगे, छः बार जाएगा तो छः सौ आ जाएगा, तो जीरो पॉइंट जीरो सिक्स आपकी वैल्यू आ गई, वही आपका आंसर होगा। अब बताइए किसको समझ में नहीं आया भाई, ये दस क्वेश्चन आपके बता रहा हूँ, लाइफ बदल देंगे, ज़िंदगी बदलने वाले क्वेश्चन हैं। तो चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और पीडीएफ फाइल अगर पाना चाहते हैं तो आज ही टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर कर लीजिए, रॉकिंग इन्फॉर्मेशन, यह आप सर्च कर सकते हैं V K J ninety seven search करेंगे वहाँ आपको मिल जाएगा। और वो जो प्रोफाइल में ऐसी आपको एक पिक लगी होगी, आप समझ जाइएगा कि हमारा ही चैनल है, ठीक है, रॉकिंग इन्फॉर्मेशन चैनल है। और बात करेंगे कि CTET, MPTET, Samvida, REET, T T, UP TET, K V S सभी राज्यों का बेस्ट शिक्षा पात्रता परीक्षा चैनल है, जो आपका रॉकिंग इन्फॉर्मेशन यूट्यूब चैनल है, 2020 का अपडेट चैनल है विथ विजय सर। यहाँ पर आपको दोस्तों फ्री शिक्षा के साथ साथ सरकारी नौकरी के लिए भी सफल कराया जाता है, ठीक है। और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि देश हित में चैनल है, राष्ट्र हित में चैनल है। तो सभी मित्रों को एक बार जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और सभी चारों तरफ खुशियाँ बांटते रहिए। जय हिंद साथियों।